So hi everyone welcome to my channel and ये बहुत टाइम बाद वीडियो आ रही है बिकॉज़ बहुत टाइम से मैं बिजी थी। तो मैं सोचा क्यों ना एक बारी मैं आपको सारे अपडेट्स दे दिए जाए। तो ये आपके पूरे वन वीक के अपडेट्स हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। सबसे पहले मैं आपको कुछ अलर्ट्स के बारे में बता दूँ, उसके बाद मैं आपको पासिंग मार्क्स के बारे में भी बताने वाली हूँ और और भी बहुत सारे अपडेट्स होने वाले हैं। एंड ये वीडियो मेनली जो है वो डी यू के सोल वाले बच्चों के लिए है, जिसमें आपको सारे अपडेट्स मिलेंगे। सो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। सबसे पहला, जो B Com program B A program B A honours ये जो कुछ स्टूडेंट्स हैं ना, आपके जो थर्ड सेमेस्टर के सब्जेक्ट्स हैं, जो एडमिशन लेने टाइम जो है आपको मर्जी होगी, आपको चूज़ करना होगा मेनली। तो वो कैसे चूज़ करना है, मैं आपको ना इसके लिए एक सेपरेट वीडियो अलग से भी देने वाली हूँ कि कैसे कैसे आपको चूज़ करने हैं। अगर आपको उसके लिए वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट से बता देना। सेकेंड थिंग इज़ कि आपके पास ना कुछ चॉइसेस होंगी। पहला है डिसिप्लिन का S C C and M I L D S C का क्या होता है, मतलब जो डिसिप्लिन सब्जेक्ट होता है, तो वो जो आपके सब्जेक्ट है वो आप चेंज नहीं करा सकते, वो आपको एडमिशन के वक्त जो है वो आपके पास फर्स्ट सेमेस्टर में डिसिप्लिन में सब्जेक्ट थे और वही सब्जेक्ट जो है वो आपके थर्ड सेमेस्टर में भी होंगे। Second thing S C C S C C होता क्या है, सबसे पहले तो आपको इसके फुल फॉर्म पता होना चाहिए। जो एस सी सी सब्जेक्ट है ना, आप उसे चेंज करा सकते हो एडमिशन के लिए समय। आप अपनी मर्जी से कोई भी सब्जेक्ट जो है वो चूज़ कर सकते हो और सोच समझ के चूज़ करना ही सबसे बड़ी बात होती है। M I L M I L क्या होता है, लैंग्वेज के भी सब्जेक्ट आप एडमिशन के वक्त अपनी मर्ज़ी से चूज़ कर सकते हो। एंड देन एक इंपॉर्टेंट नोट भी है कि आपका सब्जेक्ट के लिस्ट जो है वो आपको मैं कुछ टाइम में मतलब इस चैनल पर बता दूंगी, ताकि आप जो है एडमिशन लेते समय जो है सब्जेक्ट्स अपने हिसाब से अच्छे से ले सकें। कुछ अपडेट, इंपॉर्टेंट अपडेट के में तो बी प्रोग्राम का जब से आपको पता है सिक्स सेमेस्टर का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। रिजल्ट जो है किस किस सब्जेक्ट्स के डिक्लेयर हो गए हैं वो मैं आपको बता देती हूँ, जो कि हुए हैं B Com program, B Com honours, ये है दोनों फर्स्ट एंड सिक्स सेमेस्टर के। Then B A pol science honours and B A English honours semester one का, and then B A program का सेमेस्टर सिक्स का। अब किस किस के जो है डिक्लेयर नहीं हुए हैं तो वो है B Com, B Com program and B A program का। बी ए प्रोग्राम को जो है वो first, second and fourth semester, B A pol science honours and B A English honours जो कि semester two, four and six, and then B Com program and B Com honours semester two and four. उसके अलावा अगर हम बात करें तो ये किसी ने अपडेट डाला था तो उसका व्हाट्सएप नंबर आ गया है। उसके बाद जो है नोट इंपॉर्टेंट अपडेट भी है, जो डी यू सोल की जो रीचेकिंग है और रीवैल्यूएशन इन्फॉर्मेशन के में जो स्टूडेंट्स जो है अपना आंसर शीट जो है रीचेकिंग के लिए करवाना चाहते हैं, तो आप सब जो है अपने रिजल्ट के लिए जो है दस पंद्रह दिन के बाद जो है आप अपना रिजल्ट रीचेकिंग के लिए भेज सकते हैं। रीचेकिंग या रीवैल्यूएशन कराने के लिए जो है कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की नीड होती है, तो उसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत होगी। पहले डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट जो कि है admit card, marksheet, fee receipt, application form and self addressed envelope. Then fee structure होगा रीचेकिंग का जो होगा था वो, वो होगा सेवन फिफ्टी, अब आपको मैं बता दूँ रीचेकिंग एंड रीवैल्यूएशन में क्या फ़र्क होता है। रीचेकिंग मतलब होता है आपका पूरा पेपर एक बार जस्ट एक रीचेक किया जाएगा कि कहीं कोई मिस्टेक वगैरह तो नहीं हुई है। रीवैल्यूएशन होता है कि जो आपको हर आंसर में मार्क्स दिए गए हैं उसकी टोटलिंग वगैरह होती है एंड उसके मार्क्स वगैरह देखे जाते हैं कि कोई आपको मार्क्स जो है वो मतलब गलत एडिशन तो नहीं हुआ या कोई नंबर गलत मतलब सब्सट्रैक्ट तो नहीं कर दिया गया। रीचेकिंग का फॉर्म का लिंक एंड रीवैल्यूएशन का फॉर्म का लिंक दोनों का ही डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फ़ी ऑनलाइन लिंक जो है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अब आप जो है दोबारा एग्ज़ाम भी दे सकते हो। जो बच्चे जैसे इंप्रूवमेंट देना चाहते हैं ना, तो वो आप छः से सिक्स सेमेस्टर के बाद मतलब छः महीने बाद फिर से आप दे सकते हो अपने नेक्स्ट सेमेस्टर में। उसके अलावा मैं आपको बता देती हूँ पासिंग मार्क्स के बारे में। पासिंग मार्क्स के हिसाब से अगर हम बात करें, असाइनमेंट में आपके होते हैं thirty five out of hundred, thirty five out of hundred आपको थ्योरी में भी लाने होते हैं, twenty seven out of seventy five theory paper, अगर आपके पचास नंबर का पेपर है तो उसमें अट्ठारह एंड पच्चीस नंबर का पेपर है तो नौ नंबर। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि आपके कितने मतलब पासिंग मार्क्स होते हैं। अब जैसे किसी बच्चे का पच्चीस नंबर का असाइनमेंट है तो उसको नौ नंबर लाने हैं, किसी बच्चे का सौ नंबर का असाइनमेंट है तो उसे पैंतीस नंबर लाने हैं। बी सी ए के लिए अगर हम बात करें तो इसका जो है मेनली तो forty out of hundred assignment के लिए है। अगर हन-, मतलब हंड्रेड में से चालीस आने चाहिए आपके थ्योरी पेपर के लिए। थ्योरी पेपर में अगर आपका पचास नंबर का पेपर है तो उसमें आपके बीस आने चाहिए। उसके अलावा आपके ऐसे जो है कुछ और कोर्सेज़ के भी है पासिंग मार्क्स, जैसे एम सी ए वगैरह के लिए भी, एंड पासिंग मार्क्स जो है एम बी ए वगैरह के लिए भी है, जो कि जनरल के लिए है फिफ्टी परसेंट, कोई भी रिजर्व कैटेगरी के कैटेगरी के लिए forty five percent. Then B Ed वगैरह के लिए जो है उसके लिए आपको पूरी लिस्ट यहाँ पे शो हो ही रही है। सो करते हैं इसी के साथ वीडियो को एंड, मिलते हैं अगली वीडियो में। स्टिल अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट से पूछ सकते हैं। Stay safe, stay positive, all the best and thanks for watching. Bye bye.